दोस्तों, बॉलीवुड एक्टर Abhishek Bachchan और Aishwarya Rai की जोड़ी बॉलीवुड के बेस्ट कपल में से एक है और हाल ही में Abhishek Bachchan ने अभिनेत्री और अपनी पत्नी ऐश को लेकर खुलासा किया। उन्होंने कहा कि ऐश्वर्या ने घर की सभी जिम्मेदारियों को संभाला हुआ है। इसके साथ ही वह ऐश की तारीफ करते दिखाई दिए। दोस्तों, मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक Abhishek Bachchan ने हाल ही में एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने अपनी पत्नी ऐश को लेकर सारी बातें कही। इसके अलावा उन्होंने पेरेंटिंग टिप्स भी दिए। एक्टर ने बताया कि आजकल के टीन एनर्जर को कैसे हैंडल किया जा सकता है। जूनियर बच्चन ने कहा कि हर जनरेशन तेजी से मैच्योर होती है। शायद जब हम लोग बच्चे होंगे तो हमारे पेरेंट्स के लिए हम बहुत तेज होंगे, लेकिन आज की जनरेशन उस दौर में पैदा हुई है जहां उन्होंने उस प्रोसेस को देखा तक नहीं जिसके जरिए हम आज यहाँ तक पहुंचे हैं। उन्होंने अपने भांजे और भांजी का उदाहरण देते हुए कहा कि जब वो 10 साल के थे तब उन्हें फोन मिल चुका था, जबकि उन्हें 22 साल की उम्र में पेरेंट्स ने दिया था। एक्टर ने आगे कहा कि आज की जनरेशन को एक फिंगर टिप पर कोई भी जानकारी आसानी से मिल जाती है। आज के बच्चे चीज़ों को बेहतर जानकारी रख सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा अभिषेक ने कहा कि पेरेंट्स होने के नाते आपको अपने बच्चों की गरिमा का ध्यान रखना चाहिए, उससे कभी भी समझौता न करें। यह जनरेशन कहीं ज़्यादा सेंसिटिव है और इसलिए उन्हें डांटते हुए उनकी गरिमा से समझौता न करें। बाद में Abhishek Bachchan ने मजाक में यह भी कहा कि आप इस बात में कुछ नहीं कर सकते, बस उन्हें हाई पैड दे दीजिए और अलविदा कहे। दोस्तों, जूनियर बच्चन ने आगे कहा कि उनकी पत्नी Aishwarya Rai इन सभी चीज़ों का ख्याल रखती है और उन्हें काम पर जाने देती है। अभिषेक ने यह भी कहा कि वह घर की कोई बड़ी जिम्मेदारी वाले काम नहीं करते, ये सब उनकी पत्नी ही देखती है। अभिषेक और ऐश्वर्या की एक बेटी है जिसका नाम aaradhya है, वह 11 साल की है। अभिषेक और ऐश्वर्या अपने बेटे से बेहद ही प्यार करते हैं। लेकिन अभिषेक और ऐश्वर्या की जोड़ी आपको कैसी लगती है, आप comment कर अपनी अमूल्य राय जरूर देना। धन्यवाद।